अब इसलिए गुड़ मॉर्णिंग गाइज मैसेलफ चन्दन कुमार I hope you are doing well मैं आसा करता हूं आप लोग अच्छ होंगे आज हम लोग क्लास 9 के सकेंड यूनिट के तीसरा चेप्टर पढ़ने जा रहे हैं समबड़ीज मदर और देखेंगे इस चेप्टर के थुरू पर आपको पढ़ाई में वीडियो बनाओ उनका नोटिफिकेशन आपको जल्से जल्द मिल सेगे और आपकी पढ़ाई में help करें तो चली हम लोग देखते हैं जैसा कि हम लोग जानते हैं कि कोई भी पोईम को स्टार्ट करने से पहले हम लोग क्या गरते हैं उनके वार्मि करने रहते हैं जो की पेपर में हमारे जो में पेपर होते हैं उनमें helpful होते हैं तो चली हम लोग पहला कोस्टन्स देखते हैं क्या बोला जाता है read the following प्रोभर्प्स that has biblical reference आपको क्या करना प्रोभर्प्स को पढ़ना है और उनके message reference उनको बताना है पहला देखे क्या दिया गया हमें प्रोभर्प्स क्या है do unto others as you would have others do unto इसका मतलब क्या है वैसा ही वहवार करो जैसा तुम अपने लिए चाहते हो आपको उस प्रकार से ही दुसरे के साथ वहवार करना जैसा आप अपने लिए चाहते हो आगे questions में क्या बोला गया है now find at least five other proverbs आपको क्या करना है 5 जिए प्रकार के other proverbs को find out करना है which convey the same message जो कि same message आपको क्या करता हो देता हो search the internet dictionary of proverbs आपको क्या गरना आप internet सर्च कर सकते हो या dictionary सर्च कर सकते हो और वहां से आपको इस same message वाले प्रोभवस को find out करने है तो चलिए हम लोग देखते हैं वैसा ही करो जैसा तुम अपने लिए चाहते हो वैसा ही वहवार आपको करना है जैसा आप अपने लिए चाहते हो तो चलिए मैंने यहाँ पर लिखा आपको पहला जो है same related प्रोभवस है आपका treat others the way you want to be treated आप दूसरे कुशिपकर से treat करो वहवार करो उनके साथ जैसा आप अपने साथ वहवार चाहते हो same message देना चाहरा same proverbs दूसरा देखे क्या है मारा life is echo what you send it come back out life क्या आपका echo है जो आप भेजोगे वह आपको क्या मिलेगा return मिलेगा तो same है वही वैसा ही वहवार करो जैसा तुम चाहते हो या फिर जैसा आप वहवार करोगे आपको वैसा ही फल मिलेगा second का ही मतलब आपका same है तीसरा देखिए as you so so sell you reap जैसा आप बोगे वैसा आप काटोगे या आप सुने होंगे जैसा यह नहीं कि आप आज कर्म कर रहे हो वैसा ही आपको फल मिलने वाला है यह भी same आपका message दे रहा है वैसा ही करो जैसा तुम अपने लिए चाहते हो same meaning है next love people the way you want to be loved आपको दूसरे व्यक्ति से उसी प्यार प्यार कीज़े आप जिस प्रकार से आप अपने आपको प्यार करना चाहते हैं same meaning दे रहा है वैसा ही वैबार करो जैसा तुम अपने लिए चाहते हो का okay next five मैंने लिखाया love your never like yourself अपने जो प्रोशी है आपके आसपास ज which give the same meanings as do unto others as you would have others do unto you okay guys now come to the second question so what we have to say here study the following sets of words आपको क्या करना है या पर जो कुछ सेट दिये गया है उनको स्टेडी करना है पढ़ना है तो चली देखते है सेट आ दिया गया और सेट बी दिया गया है सेट अ में क्या बोला आपको प्लिस्ट हैपी जॉइफोल असेटिक में क्या बोला है लेटर वर्ड्स, सेंटेंस, पीरग्राफफ्स, देखेए सेट ए और सेट बी में क्या है की एक एक कवगी चीज है तो उनको बर्ते कर्म में लिखा गया असेन्डिग और में लिखा गया usभ से पहले क्या होता है या आदम कुछ हुआ het क् COB आदमी कुस सबसे कम उससे ज्यादा उससे ज्यादा और सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा सबसे पहले जो होता है किसी भी चीज हम लिखते हैं इंगलीज में तो क्या होता है लेटर से स्टर्ड करते हैं लेटर के बाद क्या आता है और वर्ड के बाद क्या आता है और वर्ड के बाद क्या ग्रूप दिया गया है इडल्ट दिया गया इज दिया गया एज इज दिया गया ह। का मतलब एडल्ट क्या होता है बीच वाली येज हो गया मतलब मतलब क्या हो गया बुढ़ विधाguru हो घया इन्फेंट मतलब क्या हो गया जया जब बच्चे जन मिले तन बहुत तो जो olan आसपास हो या फिर 45 के आसपास हो या 50 के आसपास हो उनको हम लोग क्या बोलते हैं ओके गईस नौ कम टू दा सकेंड B सेट kold फ्रीजिंग kool चील इनको भी क्या तरण आपको ये सेंडिंग आउडर में करना है तो सबसे पहला जो होता है उनको हम लोग क्या बोलते है ठंड उनके बाद जो उनसे ज्यादा हाई लेवल पर होता है उनको हम लोग कोल्ड बोलते है जब उनसे भी ज्यादा होता तो उनको क्या बोलते है चील बोलते है जैसे हम लोग ठंडा पीने के लिए जाते है तो क्या बोलते है चील थंड़ा देना तो फ्रस जो अगे है वहाँ देगर होगा फ्रीजिंग हो जाएगा इसमें क्या होगा बर्फ जम जाएगा ऐसे सारे क्या एक एक अचेंडिंग उडर में लिए नेक्स दिखे C में क्या दिया गा आपका तो सबसे पहला हमारा क्या होगा? उसके बाध, सबसे बूलतया हुअ उनको अम लोग क्या बोलते हैं, ब्रिलेंट से जो आगे बला लेवल है, उनको अम लोग क्या बोलते हैं, जमीएस बोलते हैं, Okay, now come to the city, mountain, peak, summit, Okay, mound, और hill, तो सबसे जो छोटा लेवल का होता है, इनमें हम लोग क्या बोलते हैं, माउंड बलते हैं उनके बाद हील आता है और उनके बाद माउंटेन आता है और लास्ट वण के आता है हमारा पीक और समीट आता है okay guys and now come to the third question third question में क्या बोलागे आपको prepare similar word since using the flowing idea आपको flowing idea use करके क्या करने है similar words को write down करने है जैसे देख लीजे, rain और drizzle से दिया हुआ था तो आपको क्या करना है एक टाइप के वर्ट्स के लिए आपको 5 वर्ट्स लिखने है या फिर उनसे ज्यादा जितना लिख सकते हैं आपको लिखने है तो देखिए rain को हम लोग क्या बोलते है ड्रीजल भी बोलते है, sour, downpour भी बोलते हैं, dulls भी बोलेंगे, thunder, break भी बोलेंगे आउके वर्ट्स के लिख सकते हैं गेराया जसे लिख सकते हैंbased लिख सकते हैं river लिख सकते है, sea लिख सकते है और ocean लिख सकते है क्योंकि हर जग आपको क्या मिलेगा water मिलेगा और सारे क्या water body है, next देखे, size, size यहां पर किन के लिए हमको लिखना, big के लिखना है, big में पहली दिया गया था तो big के लिए हम लोग size में क्या लिखेंगे, big लिखेंगे, large लिखेंगे, huge लिखेंगे और must लिखेंगे ओके यह सारे क्या है, big को ही define करता है, और size को with respect to big, फिर से size है हमारा लेकिन with respect to a small, a small के लिखेंगे, क्या लिखेंगे, a small, little, teeny or minute ओके यह था हमारा warming up और अब हम लोग आते हैं अपने exercise पे, somebody's mother, इनके हम लोग summary आज देखेंगे तो चली देखते हैं सबसे पहले summary, पहला paragraph में क्या बोला गया देखी क्या बोला गया है, कि एक ओमें जो एक बुढ़ी ओमें जो है, बुढ़ी ओमें जो है वो क्या कर रहे है, रोट के किनारे खड़ी है और ठंड के चील में बहुत ज्यादा ठंड पर रहे है उनमें वो जुकी हुए है, क्योगी बुढ़ी होगी तो उनकी कमर भी क्या हो जाएगी जोग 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 जाएगी, और वो पुड़े दिन समर डे में क्या हूए जोगी है और वोagen कि खड़ी है जिस षटीट में है आपका आंखहें कि वह खड़े होकर क्या कर रही है , वह क्या कर रह Eddy वह क्या कर रही है रोड को णरॉट को क्रॉस कर ​ यकी면 क्रॉस कर पाति है सब घलती हो फिक में वह नतव्ड रहती और हमें गुसेली भरी आंख्य dialog गुषें वो क्या करते हैं आते हैं जाते हैं और उनको क्रॉस करते हैं लेकिन उन पर कोई भी ध्यान नहीं देता है और बिना उनके केर किये हुए सब एक दूसरी क्रॉस कर रहे होते हैं देखहें, क्या होता है की अब आके सब्सक्राइब आवाज तरह और उनके छीट से चुट्ति मिल गई हों वो बच्चे आरे हैं और आते हैं सारे खुश रहते हैं और वह एक जूण में जिस परकार से भेरी, एक जूण में चलते हैं, उसे परकार से बच्चे भी और उस demon के थी जहाते हो जो बुढ़ी उरत थी जो बुढ़ी ऑ्रATE थी और जो grey, इस बाल को चल एक ताजज प सुंच कर जाता हूँ, Out 피 freaking पहिते हैं अपने राश्ते पर वहाँ पर जितने भी बच्चे कोई भी जो भी वेक्ती गुजरे चाहे वो स्कूल का बच्चे हो या फिर और अधर पब्लिक हो वो किसी ने भी उस बुढ़ी औरत को अपने हेल्पिंग हैंड प्रोवाइड नहीं किया जो की एक बुढ़ी कमजोर और डरी हुई थी किसको क्रॉस करने में श्टीर और थरहा रही थी या फिर काप रही थी लिस्ट दा कैरेज वील्स अब दहोर स्फीड और वो इतनी डरी हुई थी यदि वील की आवाज सुन ले काट की आवाज सुन ले घोड़े गारी करी तो उनसे भी वो क्या है उस पे उस स्टीट पर फिसल कर गिर सकती थी शू ट्रेंपल सर्ड डाउन इन दे स्लिपरी स्टीट और उन पर गिर सकती थी अब आप चाहो तो मैं आपको क्या करवा सकता हूं आपका मैं हल्प कर दूँ आप पर आपको क्रॉस करने में , रोड को क्रॉस करने में her seized hand on his strong young arms hen placed and saw without hurt and harm he guided the trembling feet along proud that his own were young and strong then back again to his friends he went his young heart happy and well content UNKEYJEW TAK JUSTINA, UN hetwar क्या होता है वह जब बोलती है तो बुड़ी और चाह बोलता है तो बुड़ी औरत जो है ओशार कंजर हाथ रहते हैはい। उस लड़ 있나 लड़के को देते हैं, जो कि एक strong लड़का था, strong दिख रहा था, जवानी एज में था, तो उनके बाद वो लेने के बाद क्या करते हैं, उनको without hurt किये हुए, क्योंकि वो कमजूर थी, जो उनको पगरता थी, hurt होती बुड़ी, जो बुड़ी और थी, तो without उनको hurt किये हुए, पर क्या, वो young है, और strong है, then back again to the friend, और उनके बाद जो फिर अपने दोस्तों के पास लॉड़ जाते हैं, his young hurt, happy and well content, और उनके जो young hurt थे, युवा, वो युवा जो थे, वो क्या थे, खूस थे, और well content एक सही, अच्छे तरीके से विवस्तित थे, ओके गाईस, now come to the next, see somebody's mother's wise you know, और उनके बाद वो जाके बोलते हैं, अपने दोस्तों के पास से आगे, क्या बोलते हैं, क्या तुम लोगो का मालूम है, क्या वो जो है, वो भी क्या होगी, किसी की मा होगी, for all she aged, she has aged and poor and slow, लेकिन वो अभी क्या हो चुकी है, aged हो चुकी है, उनकी age बढ़ चुकी है, वो गरीब हो सकती है, और slow, यानि कि age होने के कारण वो क्या हो गई है, गरीब हो गई है, किन से, अपने सरीर से, अपने मानसिक से, mental से, so and someone sometimes may lend a hand to help my mother, you understand, और देखो क्या हो सकता है, कि कभी भी किसी भी time हो सकता है, कि किसी ने मेरी मा को भी help किया हो, अपना हाथ बढ़ा ह हो, help करने के लिए, you understand, क्या आप समझते हो ऐसे, क्या आपको ऐसा लगता है, यदि मान लेजे, आप नहीं, अपने मा के पास, और, तो वहाँ पर कोई विक्ति होगा, ऐसा, जो क्या हो, आपकी मा बुढ़ी हो गई हो, तो उनको क्या करेगा, क्यों ने कोई, help करेगा, इसल इसलिए क्या करना चाहिए, आपको भी उस टाइप के विक्ति का help करते रहना चाहिए, इसलिए क्या करना चाहिए, यदि आप सक्षम हो help करने में, तो आप अपने आस पास जो लोग है, बुढ़ी, बुजूर्ग है, उनका क्या क्या करना चाहिए, आपको help करना चाहिए, ताकि उसी प्रकार कोई भी विक्ति आपका, आपकी मदर को या फिर फादर का help कर सके, ऊके गैस, नौब बुढ़ी मदर बॉट लो हर हडि इं उनके वाद क्या क्या कती हो सकता है, उस रात जो वो मा होगी जो उसका सर जुका हुआ था वो अपने घर पे जाने एक बाद उस रात प्रेयर करती होगी क्या या फिर प्रेयर करेगी क्या प्रेयर करेगी गॉड भी काइंड भगवान क्या हो उनके परती द्यालू हो उस novel बच्चे के पर थी जो क्या हो किसी का बेटा होगा और उनको अपने आप पर गर्भाई वो अपने life को enjoy कर रहे है या फिर वो किसी का help कर रहे है तो क्या करेंगे जिनका आपने help किया है वो आपके लिए क्या करेंगे दौा करेंगे आपके ममी पापा यहाफिर जिनको भी हैं द stub करेंगे उनके लिए ओके गाइस और आपके लिए भी तो analyzing क्या चाहिए , जब भी आप zęप किसी को भी से पर्स से लोग को देखते हो you तो आपको क्या करना चाहिए , उनका help करना चाहिए , तक यह साथ हो तो आपका भी फैमिली को कोई help कर सके क्योंकि हमें क्या बनाना एक ऐसा society बनाना है जो कि क्या करें एक दूसरी का हम काम आ सके राइटर जो है यही message देना चाहते हैं आप लोगों को और राइटर इनके है Mary, Dog, Barron इस देना चाहते हैं और आपको यह वीडियो अच्छी लगती है तो आप अपने दूस्तों के साथ सेर करें और बताएं और साथ ही साथ अपने चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं और यदि आपको वीडियो पसंद नहीं आती है तो आप डिसलाइक भी करें और कॉमेंट सेक्षन में मुझे बताएं कि आपको प्राब्लम कहां पर मिल रही है फेस करना पर रहा है Thank you guys for joining classes and by stay at home and stay safe Thank you